Hello everyone, welcome to Ritu's online classes, आज हम करने वाले हैं chapter money, class 3 का mathematics का chapter money जिसमें की हम cover करने वाले हैं introduction to money, conversion of rupees into पैसा, पैसे को रुपे में convert करना और money को हम add, subtract, multiply और divide कैसे करते हैं, साथ ही आपको मिलेंगी कुछ worksheets, money जो होता है वो हमारा दो form में होता है, एक होता है coins जो आपने देखी होंगे, दूसरे होते है currency notes, अभी इंडिया में जो coins चलते हैं वो है 1 रुपे का, 2 रुपे का, 5 रुपे का और 10 रुपे का coin चलता है, और जो notes अभी इंडिया में चलते हैं, उनमें है 1 रुपे का note, 2 रुपे का, इस तरह से दिखता है, 5 रुपे का, 10 रुपे का note, 20 रुपे का, 50 चास रुपे का, 100 रुपे का, 200 रुपे का, 500 और 1000 का पहले होता था, अब नहीं होता, अब 2000 रुपीज का नोट होता है। इंडियन रुपीज का, अब जाके, इंटरनाशनल सिंबल बना है, इस तरीके से, रा, उसके उपर दो लाइन्स, अब देखते हैं कि हम मनी को पढ़ते कैसे हैं, 12 रुपीज, 45 पैसा लिखा हुआ है, तो जो पॉइंट से पहले का डिजिट है, लेफ्ट साइड में, वो होता है पैसे, और पॉइंट के बाद हम सिर्फ दो डिजिट तक ही रखते हैं, तो 12 रुपीज, 45 पैसा, इस तरीके से इसको लिखेंगे, अब और प्राक्टिस करते हैं, मनी को पढ़ने की और लिखने की, जैसे कि 18 रुपीज, 65 पैसा, तो हम इसको लिखेंगे 18.65, 7 है, पैसा कुछ नहीं है, तो 1.00, सिर्फ 2 डिजिट तक हमको 00 लगाना है, आपको पता है, एक रुपे में 100 पैसे होते हैं, तो अगर मैं बोलू, 5 रुपे में कितने पैसे होंगे, तो 5 multiply 100, 7 रुपीज में कितने पैसे होंगे, 7 multiply 100, तो हम रुपीज को पैसे में convert करने के ल number of rupees by 100, एक और example से इसको समझने की उकोशिश करते हैं, अगर आपको एक rupees और पैसा दोनों दिया है, उसको आपको convert करना है, आपको बोला 7 rupees 65 पैसा है, इसको पैसे में convert करो, तो जो rupees है, हम सिर्फ उसको convert करेंगे, पैसे वाला जो है, उसको add करेंगे, तो 7 multiply 100, 700 पैसा, प्ल एक रुपया बनाते हैं, तो जब हम पैसे को रुपे में convert कर रहे हैं, तो हमको देखना है, एक रुपे में 100 पैसे है, तो पैसे को रुपे में convert करने के लिए आपको 100 से divide करना होगा, जैसे कि 650 पैसे में कितने rupees हैं, तो हम 650 को 100 से divide करेंगे, तो हमारा answer आया 6, लेकिन remainder बच वो हो गया पैसा और जो कोशेंट आया वो हो गया रुपीज remember this thing 100 से हम divide करेंगे जब भी हम पैसे को रुपे में convert करते हैं अब addition और subtraction कैसे करते हैं जैसे हम किसी भी number का करते हैं exactly वैसे ही करते हैं बस point के left side में जो है वो रुपीज रहेगा point के right side में जो होगा वो पैसा रहेगा columns को arrange ठीक तरीके से करना है आपको रुपीज के नीचे रुपीज लिखना है पैसे के नीचे पैसा लिखना है जैसे हम carry करके addition और borrow करके subtraction करते हैं same वही करना है बस arrange ठीक से करना है dot की जग़ब पे dot लगाना है और multiply जैसे हम किसी भी number को multiply करते हैं विपकुल वैसे ही करना है 24 को 5 से multiply करेंगे 120 आ गया लेकिन अगर हम point वाले numbers को multiply कर रहे हैं 9.52 को अगर हम 5 से multiply कर रहे हैं तो जो हम point लगाएंगे ना right से digit को count करेंगे 2 digit छोड़ के हम point लगाएंगे तो हमारा answer आया था 4760 आपने 2 digit छोड़ के point लगा दिया 47.60 is your answer money को हम divide भी exactly वैसे ही करते हैं जैसे कि हम numbers को divide करते हैं जैसे आपको 35 को 7 से divide करना है 7 5 is the 35 तो आपके पास 5 answer आ गया लेकिन जब आप point वाले number को divide कर रहे हो 6 3 7 2 को आपने 9 से divide किया आपका answer आया 708 अब जो आप answer आया है ना उसमें point लगाओगे right से 2 digit छोड़ के तो multiply और division में हम right से 2 digit छोड़ के point लगाते हैं तो वो हमारा answer बनता है अब यहाँ पर एक question है 100 रुपीज के एक note में 2 रुपे की कितने coin होईगे तो हमको divide करके पता चलेगा आपने 100 को 2 से divide किया तो 50 coins होईगे total अब करते हैं थोड़े से word problem तो question number 1 मिन्टू ने एक eraser खरीदा 2 रुपीज 50 पैसा का एक शापनर खरीदा 5 रुपीज 50 पैसा का एक marker खरीदा 10 रुपीज का तो total items की cost कितनी होई कैसे पता चलेगा तीनों की cost को लिखेंगे और add करेंगे तो रुपीज के नीचे रुपीज पैसा के नीचे पैसा marker जो था वो 10 रुपीज का था तो 10.00 लिखेंगे तो तीनों products की cost कितनी होई altogether it is 18 रुपीज moving on to the next question तीना के पास उसके पर्स में 50 रुपीज 50 पैसा था उसमें से उसने अपनी friend के लिए gift लिया 31 रुपीज 50 पैसा गा तो अब तीना के पास कितने रुपे बचे तो पहले तीना के पास कितने थे उसमें से जितने उसने खर्च कर दिये minus कर देंगे तो पता चल जाएगा कितने बचे तो 50.50 में से 31.50 को minus करेंगे 19 रुपीज 30 के पास अब बचे और अब आपका ये homework है जिसमें बहुत सारी worksheets थी है मैंने पहले question में आपको क्या करना है इनको figures में लिखना है 55 रुपीज 25 पैसा तो रुपीज में तो आ जाए आप अपने आप करना question number two इनको हमको convert करना है पैसे में convert करना जब रुपीज को पैसे में convert करते हैं तो क्या करते हैं multiply by 100 ना वही करना है अब इस question में आपको ये पैसा दिया हुआ है रुपीज में convert करना है तो पहला वाला 5050 पैसा इसको हम 100 से divide करेंगे 50 question आएगा 50 remainder पाकी अपने आप next question arrange and add the following amount of money पहले आप इनको ठीक से लिखना arrange ठीक से करना रुपीज वाले section को रुपीज में पैसे वाले में point के बाद 2 digit जो होंगी वो लिखेंगे फिर add करके आप answer निकालना next question यहाँ पे भी arrange in columns and subtract 80.79 में से आपको 45.31 माइनस करना है तो जैसे हम normal numbers को अप track करते ना बिल्कुल वैसे ही करना है यहाँ पे word problems दी हुई है discuss करना है मुझे नहीं इसको आप अपने आप करो जब आपको नहीं आएगा तो आप comment section में उसे पूछना I'll definitely help you बहुत simple सी है जहाँ पे पूछा money left वहाँ पे minus करना है how much she's spend in all वहाँ पे plus करना है ठीक है और यह है brain teasers question को बहुत ध्यान से दो बार पढ़ना उसके बाद आप correct answer पर टिक करना यहनी कि मुझे comment section में बताना तो अब हमारा money का chapter complete हो गया I hope आपको clarity है and I want you to like, share and subscribe